सासिकल दोस्तों मैं हां तो अडापना गुर्विंदर सिंग तुसी देख रहे हो बाजवा एंड संदू व्लॉक्स आजदा व्लॉक्स बहुत इंपोर्टेंट है इंटर्वियू नू लेके बहुत सारगा वीडियो सोशल मीडिया ते तुहानू मिल जान गिया जिन्या वीडियो ने उन्या कन्फ्यूजन ने ते सब्तों वड़ा सवाल हों तक जेडा कॉमन देखन नू मिल आए ओ ए है कि आखिर केडी प्रोफाइल नू कैनेडा इंटर्वियू लई बुला रहा है किस प्रोफाइल नू इंटर्वियू दे लई मैसेज आया या कह सकते हैं कि उस दी जीसी की दे वेच रिफलेक्ट होया है इंटर्वियू दा लेटर सो आज दा वीडियो एसे टॉपिक ते होन वाड़ा है एक बच्चे दा इंटर्व्यू दा लेटर ते जीसी की दा स्क्रींशॉट तो हड़े नाल पहला हमी शेयर कर चुका है आई बटन वेच वी तो हनूँ वीडियो मिल जावेगी ते आज जेडा मैं डिसकस करांगा वो दुझे बच्चे दा है एस बच्चे दी पूरी प्रोफाइल तो हड़े नाल डिसकस करांगा ताकि तुसी आईडिया लगा सको कि आखिर केडा वो बच्चा है जिसनू कैनेडा इंटर्व्यू ली बुला रहे है वीडियो शुरू तो लेके एंड तक जरूर देखेो ताकि तो हानू थोड़ी जी इस इंटर्व्यू बारे होर क्लिर्टी हो सके जेकर पहली बार चैनल देख रहे हो चैनल नों सस्क्राइब जरूर कर लो क्योंकि साड़ी कोशिश है हुंदी है सही अथेंटिक ते पूरी जानकारी तो हाड़े तक पहुंचो ना किसे भी तरह दे परमोशनल कंटेंट ते असी जोर नहीं दिन दे सो किसे भी तरह दी वीजा फाइलिंग नी कर दे सो कोशिश ही हुंदी है कि पॉइंट टू पॉइंट ते सही इंफॉर्मेशन तो हाड़े तक पहुंचे बहुत सारे एजेंट हाले भी कह रहे हैं कि इंटर्व्यू आया नहीं साड़े बच्चे नों तासी के में माल लिया इंटर्व्यू आ रहे हैं कि जिन्ना चर्थ तक इंफॉर्मेशन वेरिफाई नहीं कर लें दे असी इस बारे गाल नहीं करांगे बट पिछला जड़ा वीडियो सी गा मेरा इंटर्व्यू दे विच बकाइदा तौर ते जिसी की दा स्क्रीन शॉर्ट लेटर तो हानू दि इससे चैनल ते मिल जावेगा सो चैनल नो सस्क्राइब भी कर लेओ वीडियो शुरू कर दे हैं ते खास करके लेट थोड़ा जा थोड़ा पूम का बनन दे विस टाइम जादा इस करके लाग गया क्योंकि इस बारे दसना बहुत जरूरी सी गा बच्चा ने अंदर कोछ र एड्रेस ते ओधा जड़ी लोकेशन है ओधा थोड़ी गोपनी है रवेगी ओधा कॉन्फिडेंशियल है तो इस करके मैं उस बारे थोड़ा जा डिस्क्लोज नहीं करांगा बच्चे दी फाइल SDS है यानि SDS केस है दो सप्तमबर नो फाइल लगी सी जड़ा पिछला तो ह तेंथ वेच बच्चे दे 75% मार्क्स ने उस तो बाद डिपलोमा सिविल इंजिनरिंग दे वेच कीता है तेंथ तो बाद प्लस टू नहीं कीती बच्चे ने सिविल इंजिनरिंग दे वेच इसने डिपलोमा कीता है ते ये दे वेच दे 8.76 जीपीए है उस तो बाद बच् ब्लॉक वी है इस दी डिग्री दे विच बी टेक दी उस्तों बात बच्चा जॉब कर रहा है जैनुवन जॉब है बट सैलरी इन हैंड मिल रही है ते बच्चे दी जड़ी जॉब दी जड़ी पोजीशन है वो साइड इंजिनियर दी है यानि कैसा अगने है कि बच्चे दी पोजीशन है वो साइड इंजिनियर दी है जिते जॉब कर रहा हो थे एलगोमा इंवर्सिटी कैनडा दी उते इसने एडमीशन लिया है प्रोजेक्ट मेनेजमेंट दा इस दा कोर्स है आई टी आर ते सी ए रिपोर्ट इसने यूज नहीं की थी यानि कोई भी फाइनेशल नहीं लगाया क्या उस्तों बाद इस बच्चे दा इकी तरीक नूँ इकी नुवंबर नूँ इंटरव्यू है ते इंटरव्यू तो बाद भी ऐस दा असी इंटरव्यू करांगे ताकि क्लिर्टी हो सके कि एक्चुल दे वेच बच्चे तो केड़े सवाल जवाब पुछे गये ने होण तो हडे नाल बच्चे दे बारे थोड़ा जड़ा डिसकेशन कर दे हैं जदो इस प्रोफाइल नूँ देखिए ता ओवराल एकेडमिक ते जाई है ते बच्चे दी एकेडमिक बहुत अच्छी है जे एक बैकलॉक नूँ साइड ते रख दिता जावे ता उस उस्तों बाद बच्चे ने जड़ा कोर्स लिया है वो कोर्स केवें प्रोग्रेसिव हो सकदा है इस दी स्ट्रीम दे नाल ये सबतों वड़ा सवाल है ते मैं नूँ एंज लगदा है कि एत्थी सबतों वड़ा डाउट है इस बारे क्लिर्टी हो सकदा है कि हम बैसी लेना चांदी होगे उस्तों बाद एक डाउट हो रहा है कि बच्चे दा फी प्लैन की है क्योंकि एक साल दी फी एक साल दी जिया इसी पे करके बच्चा कैनेडा स्टडी वास्ते जा रहे है एजुकेशन लोन में ऐस बच्चे दा एवी एक चीज में तो हमनों क्लिर करना एजु एक बहुत चंगी चीज है कि एस प्रोफाइल तो बच्चे दा नों होर सेत मिलेगी सिखर नों मिलेगा तो इस देदार तो आपनी फाइल दा भी एसेस्मेंट कर सकनगे कि कि उनने इंटर्व्यू आ सकता या नहीं आ सकता उस्तों बाद फी प्लैन की होवेगा एक साल दी एक साल दी GIC पे कर देती अगले साल दी फीट एगले साल दी एक्स्पेंसस के में उते बेर करने आए इस बारे सवाल जवाब हो सकते ने बट एस सारे साड़े मनकड अंतने कह सकते कि आपने वल्लों एड आउन करके चीज़ां तो हनू दास रहें कि आए हो सकता हो सकता इंटर्विव आवेगी जेसते वेच डाउट होवेगा क्योंकि जे लॉजिक टांग नाल भी सोच्या जावे ता जिनना बैकलॉग है एड़े वड़े लेवल ते जे सब दे इंटर्विव लैन लगे ता ओ फिर बैकलॉग की क्लेर नहीं कर सकते टैंसर वीजा किसे दनी आ आवेगा तो भी सो काट प्रो फाइल नो वीजा आवेगा जेडी फाइल डॉक्युमेंटे लिजक्र किती जा सक्ट होई होई जेडी फाइल नay ळार सक्ट है वीजा पूप्छे वेकर तो हड़ा हुंदा है जेकर तुसी वन साइड़ इंटर्वीव वेची विजा ओफिसर दे सारे डाउट क्लियर कर देते ता फिर पिछे कुछ नहीं रहे जानदा इंटर्वीव ओना बहुत मुश्कल है का सकते कि ना दिवराब पर है उस्तों बाद जेकर डाउटफुल चीज है तो हड़ी प्रोफाइल अच्छी है तब ही तो हड़ा इंटर्वीव आवेगा जो तो हड़ेली पॉस्टिव संकेत भी किया जा सकता है एक चीज हो रहा है कोछ ए थे सोशल मीडिया ते एहो जे भी ने जो वीडियो देवेचे कह रहे हैं कि हालेज दी पुस्टी नी कित जा सकते इंटर्वीव आ रहा कि नहीं आ रहा पता नहीं है असी हां ले कुछ कहए नहीं सकते देखो ओगल वक्री हरेक दी आप आपना तरीका हुंदा है कोई प्रमोशनल कंटेंट दे चकरच कहने कोई किसे तरीक के नाल कहने हो सकता हरेक दा अपना लहजा हरेक दा आप एदा जड़ा है वो बकाइदा तो औरते इंटर्विव तो हानू बाई तरीक नू बाई नूम्बर नू में दिखावाँगा जिस देवेज तो हानू लगपक लगपक सब कुछ क्लियर हो जावेगा जेकर तो हानू किसे चीन लएके डाउट है तुसी SOP वेच कोई हैल्प चाओंदेओ केपस नोट वेच कोई हैल्प चाओंदेओ या होर किसे तरह दी तो हानू कोई कनफ्यूजन है तो हाड़ी फाइल नू लएके आपनी प्रोफाइल साड़ेनाल डिसकस करना चाओंदेओ तो वर्टसप देओ ते मैसेज करो एपॉइंटमेंट बोक करो ते ऐस पर एपॉइंटमेंट तो हानू कॉल बैक करांगा कोशिश करांगा तो हाड़ा हो हाड आउट कलेर करां जेड़ी तो हड़ी कनफ्यूजन है सो उमीद करदां व्लोग पसंद आया होवेगा किसे भी तरह दी विजा फाइलिंग नी कर दे सो विजा फाइलिंग वास्ते कॉल ना करया करो कोशिश करया करो कि सवेरे नौ वजे तो पहला ते इविनिंग टाइम साथ वज तो बात तुसी मैसेज करो ताकि मैं तो हड़ा इंस्टेंट रिपलाई भी कर सका उमीद करदान व्लोग पसंद आया होवेगा हो रिस्तरा अंदि अब डेटली बने रहो बाजवा अंड संदू व्लोग सेनार साश्रिकार